दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड यूजफुल बनने वाला है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसका यूज करके आप एक नंबर से दो WhatsApp चला सकते हैं। दोस्तों एक नंबर से आप दो मोबाइल के अंदर दो दो WhatsApp चला सकते हैं। यदि आपके पास केवल एक सिम है, आप एक नंबर यूज करते हैं और उसी नंबर से आप दो मोबाइल के अंदर दो WhatsApp यूज करना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको क्या करना होगा यह मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो वीडियो बहुत ही ज्यादा कमाल का बनने वाला है। अगर दोस्तों आप एक सिम से दो WhatsApp दो मोबाइल के अंदर चलाना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखना। दोस्तों यदि जानना चाहते हैं कि यह कौन सा ट्रिक है तो उससे पहले आपको एक काम करना होगा। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस लाइक के बटन पर क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। उसके बाद नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ इस घंटे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर देना। नीचे आकर आपको एक कॉमेंट करना है, यहां पर आपको लिखना है New WhatsApp ट्रिक। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहां पर आपको सबसे पहले क्या करना होगा मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों आपको अपने दूसरे फोन के अंदर एक ऐप को डाउनलोड करना होगा। जैसा कि मैं आपको एग्जांपल के तौर पर बता देता हूं, ये मेरा फोन है और इसके अंदर जो मैंने नंबर से WhatsApp अकाउंट बनाया है, मैं इसी नंबर से इस फोन के अंदर भी जो है उसी WhatsApp को यूज करना चाहता हूं, यानी कि एक नंबर से दो मोबाइल के अंदर दो WhatsApp यूज करना चाहता हूं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इस मोबाइल के अंदर मैंने तो पहले से ही WhatsApp अकाउंट बना के रखा है, तो इस मोबाइल के अंदर उसी नंबर से WhatsApp को यूज करने के लिए आपको इस फोन के अंदर एक ऐप को डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस लिंक पे क्लिक करके ऐप को डाउनलोड कर लेना। दोस्तों एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद कुछ इस तरीके से इसे ओपन कर लेना है। जैसे ही दोस्तों आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से इसका इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहां पर दोस्तों आपको WhatsApp वेब नाम से एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहां पर आपको एक ऐड देखने को मिलेगा जिसे आपको स्किप कर देना है यहां पर क्लिक करके। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपके सामने एक क्यूआर कोड आ जाएगा। अब दोस्तों इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना होगा। दोस्तों ये जो क्यूआर कोड है आपको किस मोबाइल से स्कैन करना होगा मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों मान लीजिए कि आपके पास एक ही नंबर है और उस नंबर से आपने दूसरे फोन के अंदर WhatsApp अकाउंट बना लिया है और आप उसी नंबर से उसी नंबर को दूसरे मोबाइल में दूसरे WhatsApp को यूज करना चाहते हैं, तो यहां पर आपको सिर्फ WhatsApp को ओपन करना है। जो मेन WhatsApp है आपका इसे आपको ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको थ्री डॉट देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहां पर आपको लिंक डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करके लिंक ये डिवाइस का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। और उसके बाद यहां पर आपको यूज मोबाइल डाटा का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। और यहां पर ये जो क्यूआर कोड है इसे आपको स्कैन कर लेना है कुछ इस तरीके से, जैसा कि यहां पर मैं स्कैन कर लेता हूं।
दोस्तों क्यूआर कोड को सक्सेसफुली स्कैन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से आपका जो दूसरे मोबाइल का WhatsApp है वो आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ही नंबर से दो मोबाइल के अंदर दो WhatsApp को आप इस तरीके से यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मोबाइल के अंदर जो WhatsApp चल रहा है यही WhatsApp इस मोबाइल के अंदर भी चल रहा है। तो आप इस तरीके से एक नंबर से दो मोबाइल के अंदर दो WhatsApp को यूज कर सकते हैं। बहुत ही कमाल का ट्रिक है। अगर दोस्तों आपके पास केवल एक सिम कार्ड है तो आप इस तरीके से एक ही नंबर से दो मोबाइल के अंदर दो WhatsApp को यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों है ना काफी कमाल का ट्रिक। अगर दोस्तों आप इस ट्रिक को यूज करना चाहते हैं तो यूज कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन का जो डाउनलोड लिंक है मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और, और इसके अंदर आप ओल्ड नंबर से एक ही नंबर से आप दो मोबाइल के अंदर WhatsApp को इस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।